हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। D triple S B, E M R S हो, कोई भी आप जब भी एजुकेशन वाले एग्जाम को देने के लिए जाते हो, चाहे वो P R T, T G T, P G T, hostel warden हो या कोई भी और भी वैकेंसी हो, तो आपसे एजुकेशन प्रोग्राम के बारे में सवाल पूछे जाते हैं। यहाँ से सवाल बनते ही बनते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट जो क्वेश्चन के कलेक्शन हो वो आपके साथ मैं साझा कर सकूं। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो नीचे पीडीएफ कमेंट कर देना, और जैसे ही कमेंट सेक्शन में पीडीएफ 100 कमेंट आ जाएंगे ना, तो इसकी पीडीएफ को मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। क्या पूछा गया है देखिए, भारत में किस शैक्षणिक योजना का उद्देश्य 6 से 14 साल के बच्चों के जो आयु के वर्ग के बच्चे हैं उनको मुफ्त जो है शिक्षा और अनिवार्य यानी कि फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दिया जाए, तो उस योजना का नाम आपसे पूछ लिया गया है। और आपको पता होगा, आपने लोगो हजारों बार देख रहे होंगे कि एक पेंसिल पे जो है एक, एक, एक तरफ लड़की बैठी हुई है और एक तरफ लड़का बैठा हुआ है, और उस पर क्या लिखा हुआ है, सर्व शिक्षा अभियान। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। अगर मैं इसे थोड़ा और जो है डिफिकल्ट बनाने की कोशिश करूँ तो देखिए इसमें क्या-क्या आपसे पूछा जा सकता है। तो देखिए 6 से 14 साल ये तो आपने पढ़ लिया, अच्छी बात है, लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई थी, ये भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। तो आपको फटाफट आंसर कर देना है कि 2000 यानी कि 2000 में जो है इसकी शुरुआत करी गई थी। ये बात आपको याद रख लेना है। अब आपसे एक और सवाल यहाँ से पूछा जा सकता है, एक और सवाल बनता है कि इसका मोटो क्या है। एक्चुअली देखना, हर जो भी प्रोग्राम बनते हैं ना उसका एक मोटो होता है, तो इसका मोटो क्या है, तो आपको मोटो में जो है लिख देना है एजुकेशन फॉर ऑल। इसका जो मोटो हो जाएगा वो हो जाएगा एजुकेशन फॉर ऑल, ये आपको बता देना है। क्लियर हो गई बातें? चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। उससे पहले कुछ और चीज़ों को मैं ऐड कर देना चाहता हूं यहाँ पे। देखिए अब आप बोलोगे कि अब तो जो है मोदी गवर्नमेंट ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत जो है इसकी उम्र सीमा को बढ़ाकर जो है 18 तक कर दिया गया, ये बात आपको याद रख लेना है। अब जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है एन ई पी के बारे में, उस पर एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो आएगी, don't worry. New education policy के बारे में बता दूं, अब जो है इसे 14 से लेकर 18 तक जो है इसे जो है सीनियर सेकेंडरी में जो है तब्दील कर दिया गया है। I hope कि आपको सारी बातें क्लियर हो की हो गई होगी। इसका सही जवाब हो जाएगा सर्व शिक्षा अभियान, ऑप्शन बी इसका क्या होगा, करेक्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Which scheme focuses on enhancing access to the quality secondary education for all students? बात करते हैं उस योजना के बारे में जिसके द्वारा छात्रों को गुणवत्तापूर्ण जो है माध्यमिक एलिमेंट्री की बात की जा रही है, यहाँ पे बढ़ाने पे जोर दिया गया है। किसकी बात हो रही है, बार बार मैं कह रहा हूँ सेकेंडरी एजुकेशन, माध्यमिक एजुकेशन के बारे में बढ़ाने की बात हो जा रही है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप जाओगे पढ़े भारत बढ़े भारत यानी कि पी ट्रिपल बी की ओर, आपका आंसर रॉन्ग होगा। सर्व शिक्षा अभियान के तहत मैंने अभी आपको बताया कि 6 से 14 साल के बच्चों को यहाँ पे दिया जाएगा एजुकेशन फॉर ऑल। और सर्व शिक्षा अभियान का पूरा पूरा मोटिव क्या था, प्राथमिक विद्यालय को जो है आगे बढ़ाना है, प्राथमिक स्तर पे जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको आगे बढ़ाना है। तो ये तीनों ऑप्शन तो नहीं होंगे, सर्व शिक्षा अभियान यहाँ फिर से है, तो ये तीनों ऑप्शन आपका जो है क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। तो बचा कौन सा एक, एक ही बचा है जिसका नाम क्या है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, रमसा इसे कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में, याद रख लेना आपको। देखिए रमसा का मुख्य और मोटिव क्या था कि जो बच्चे सेकेंडरी में जा रहे हैं ना, उनको कम से कम जो है पढ़ना लिखना एटलीस्ट आ जाए। बात क्लियर हो गई होगी, याद रखिएगा। इसमें जो है यूनियन गवर्नमेंट या फिर या फिर आप मोदी गवर्नमेंट के नाम से समझ लो या फिर से आप जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के नाम से भी समझते हो, वो जो है पचहत्तर परसेंट जो है पैसा देगी और इसमें जो है बीस परसेंट सॉरी जो बचे हुए पच्चीस परसेंट है वो स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे जो है बियर करेगी, खर्च करेगी। समझ गए बात को कि पचहत्तर परसेंट तो मोदी जी पैसा दे देंगे और पच्चीस परसेंट आपके जो स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर हैं या फिर जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पे पैसे खर्च करेगी। आई होप कि आपको सारी बातें क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं। किस योजना का मुख्य उद्देश्य ग्रेड वन यानी कि क्लास वन से तीन साल के बच्चों के बीच जो है मूलभूत साक्षरता या फिर आप इंग्लिश में पढ़ोगे तो फाउंडेशन लिटरेसी की बात की जा रही है। तो देखिए एफ एल एन आपने ये नाम जरूर सुना होगा, फाउंडेशन लिटरेसी न्यूमरेसी, यानी कि बच्चों को कम से कम जो है पढ़ना लिखना बोलना या फिर जो है जोड़ घटाव जो है एटलीस्ट बच्चों को आ जाना चाहिए। क्लास तीन के बच्चों तक को जो है वो अच्छे से किताब पढ़ सके, है ना, जोड़ घटाव गुना भाग जो नॉर्मल होता है डेली लाइफ में वो एटलीस्ट ये तीन साल के क्लास तक में ये कर ले। इस प्रोग्राम का नाम क्या है? तो देखिए ये प्रोग्राम जो है ना ऑप्शन बी यानी कि पढ़े भारत बढ़े भारत के तहत किया जा रहा है और ये सब ग्रुप है, याद रखिएगा। ये प्रोग्राम जो है किसके अंतर्गत कराया जा रहा है? तो याद रखिएगा सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत कराया जा रहा है, लेकिन इसका एक और अलग से नाम है, ये सब ग्रुप है। और मैंने अभी आपको क्या बताया, ये जो ऑप्शन है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि पढ़े भारत बढ़े भारत के तहत जो है कराया जा रहा है। लेकिन ये ग्रुप आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि किसका पार्ट है, तो सर्व शिक्षा अभियान का पार्ट है। लेकिन ऑप्शन में जैसे ही आप देखेंगे पी ट्रिपल बी, बी के साथ आपको आगे बढ़ना होगा, बी के साथ हम लोग भी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, अगला क्वेश्चन देखो क्या है, कौन सी योजना नामांकन यानी कि एडमिशन की बात की जा रही है और उपस्थिति बढ़ाने के लिए स्कूलों में बच्चों को पौष्टिक भोजन न्यूट्रिशन जो है दिया जा रहा है। तो देखिए इनरोलमेंट बढ़ाने की बात की जा रही है, न्यूट्रिशन जो है दिया जा रहा है, बच्चों को दूध दिया जाता है, अंडे दिए जाते हैं, बनाना वगैरह जो है ड्राई फ्रूट वगैरह भी आपको देखने को मिलता है और खिचड़ी या फिर जो है पौष्टिक खाना वगैरह तो मिलता ही मिलता है। तो अब देखिए बात की जा रही है किस योजना की, तो आप सभी को पता होगा मिड डे मील के बारे में बात की जा रही है। मैं आपको बता दूं ये सबसे पहले सबसे पहले जो है 15 अगस्त को जो है लॉन्च किया गया। मैं एक क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए यहाँ पे छोड़ के जाऊंगा, नहीं पता हो गूगल से ढूंढ के आंसर आप कमेंट सेक्शन में करिएगा।
देखिए इसका सही जवाब क्या होगा? देखिए 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी शुरुआत की गई थी, बहुत पहले इसकी शुरुआत की गई होती, की गई है। और कई सारे बच्चे होंगे जो वीडियो को देख रहे हैं वो इसमें पैदा भी नहीं हुए होंगे। कौन कौन पैदा नहीं हुआ नीचे कमेंट करके जो है बता देना यस I am, तो मैं समझ जाऊंगा कि नए बच्चे हैं ये, है ना। तो ये बात हो गई। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, जवाब आपको देना है। आपको बस ये बताना है, ये जो मिड डे मील स्कीम है ना, किस राज्य में, किस स्टेट में सबसे पहले लागू की गई थी? नीचे कमेंट करके आप लोग इसका जवाब दीजिएगा, ठीक है। भरोसा है आप लोग जरूर गूगल पे सर्च करोगे या फिर कमेंट सेक्शन में देखकर ही आप जवाब दे देना। लिखने से आपके ब्रेन में जो है लॉन्ग टर्म तक आप उसे याद रख पाते हो। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ेंगे। किस योजना का उद्देश्य प्रारंभिक स्तर पर लड़कियों के शैक्षिक विकास को सुनिश्चित करना था, इंश्योर करना था educational development for girl at elementary level? तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा, देखो ऑप्शन नंबर ये रहा, ऑप्शन नंबर डी। यहां से जो है आप पढ़ लीजिए, national programme for education of girl at elementary level, यानी कि प्रारंभिक स्तर पर लड़कियों की जो शिक्षा है उसका राष्ट्रीय कार्यक्रम लाया गया था। देखिए इसका मुख्य उद्देश्य था कि लड़कियों को एटलीस्ट जोड़ घटाव गुना भाग और वो चीज़ों को पढ़ सके, लिटरेट किया जा सके, ताकि जो है वो आगे डिसीजन जो है अच्छे से ले पाए। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी के साथ आपको जाना था, D is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। भारत में जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम यानी कि डीपीईपी की शुरुआत कब करी गई थी? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी जो है शुरुआत की गई थी। कब? उन्नीस सौ चौरानवे, यानी कि देखो यहाँ पर ऑप्शन में कोई भी नहीं है, बट कोई बात नहीं, आप लिख लो इसे। उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी शुरुआत की गई थी और इसका सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन पे जोर था। देखिए बात यहाँ पे जिला दिख रहा है ना आपको, यानी कि ये क्या हो जाएगा, प्राइमरी एजुकेशन पे इस पे जो है जोर दिया गया था। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए अभी जो मैंने बताया आपको डीपीईपी का जो मुख्य उद्देश्य था वो क्या था, ये आपको बताना है। तो देखिए मैंने आपको लोगों को बता दिया कि कम साक्षरता दर वाले जिलों को जो है चुना जाएगा और वहां पे प्राइमरी एजुकेशन यानी कि प्राथमिक शिक्षा पर जोर दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लो क्या है, डीपीईपी को लागू करने के लिए कौन सी सरकारी संस्था जिम्मेदार थी? कौन सी गवर्नमेंटल जो है इंस्टीट्यूशन यहाँ पे जो है जवाबदेही थी इनकी, इनके द्वारा जो है इसको लागू किया जाना था। तो देखिए ये जो डीपीईपी है, जिले से जो जिस जिले में बच्चे कम तेज हैं वहाँ पे जो है प्राथमिक स्तर जो बच्चे का है वो बहुत खराब हो चुका है, उसे चयनित करके आगे बढ़ाने का काम जो है शिक्षा मंत्रालय का था, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का था, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। डीपीईपी का क्रियान्वयन के दौरान कितने चरणों से ये गुजरा है? तो देखिए ये जो है तीन चरणों से गुजरा है। सबसे पहले मैं आपको जो है डेटा ही दिखा देता हूं। सबसे पहले देखिए ये यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा गुजरा है, फिर जो है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये गुजरा है और फाइनली ये जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी आप इसे कह सकते हो, यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है इसके ऊपर जो है काम किया गया है। इसका जो सही जवाब हो जाएगा, ये तीन स्टेज है, मैंने तीन स्टेज आपके सामने लिख दिए, ऑप्शन सी आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, डीपीईपी लागू करने वाला पहला स्टेट कौन सा था? सीधा सीधा जवाब है मध्य प्रदेश। ये मध्य प्रदेश में इसका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन डी के साथ आप आगे बढ़ते। इसमें टाइम वेस्ट मैं बिल्कुल नहीं करूंगा। अब देखिए बात करते हैं ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की। आपको लग रहा होगा कि अच्छे ब्लैक बोर्ड की बात की जा रही है यहाँ पे कि एटलीस्ट वहाँ पे जो लिखा जाए पीछे के भी बच्चों को पढ़ा जा सके या फिर उसमें जो है किसी भी तरह का लाइटनिंग वगैरह का इशू ना आए। आप अपने जगह पे बिल्कुल सही हो, मैं आपकी बात से जो है बिल्कुल भी डिसएग्री नहीं करूंगा, लेकिन इसमें जो है कुछ और चीज़ों के बारे में भी बात किया गया था ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड में। देखिए 1986 में हम लोगों की जो है एजुकेशन पॉलिसी आई थी, आप लोगों को याद होगा। उस एजुकेशन पॉलिसी में जो है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में जो है एनईपी के, एनईपी में जो है बात की गई थी किसके बारे में, देखिए वॉल्स के बारे में, यानी कि स्कूल के जो दीवार हैं वो एटलीस्ट अच्छे, अच्छे जो है होने चाहिए, उनके ऊपर जो है पेंट जो है अच्छे से किया जाना चाहिए, साथ में जो है टॉयलेट वगैरह भी जो है आपका अच्छे से होना चाहिए, ये भी आपको याद रखना होगा। आगे देख लेते हैं कुछ और चीज़ों को, टॉयलेट साफ सुथरा होना चाहिए, साथ में जो ब्लैक बोर्ड है वो एटलीस्ट जो है बच्चे पीछे से भी देखकर जो है समझ सके कि ब्लैक बोर्ड पे क्या लिखा हुआ है, ब्लैक बोर्ड का अच्छा होना जरूरी है। ये सारी बातें जो है की गई थी कब, 1997 में, यानी कि ऑप्शन सी की, और हम लोग आगे बढ़ेंगे। कुल मिलाकर बात है ये इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की गई थी जहां पे उसे ठीक किया जाना था। पूछ भी दिया गया है ब्लैक बोर्ड का क्या मुख्य ऑब्जेक्टिव था, उद्देश्य, मेन ऑब्जेक्टिव के बारे में आपसे बात की जा रही है। तो देखिए इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि जो एजुकेशन क्वालिटी है गांवों में जो बहुत खराब स्थिति में है उसे ठीक किया जाए, to provide the financial assistant to the schools for the infrastructure development, यानी कि स्कूल में जो दीवार हैं, वॉल हैं, उन पे जो है पेंटिंग की जाए और क्लासरूम में जो है टीएलएम वगैरह की जो है व्यवस्था की जाए। आगे बढ़ते हैं, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के तहत मुख्य रूप से किस प्रकार के स्कूलों को लक्षित किया गया था, उन्हें टारगेट किया गया था कि यहाँ पे जो है इसे ठीक करना है। तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, रूरल, यानी कि गांव में जो है स्थिति बहुत खराब थी, वहाँ पंखे नहीं है, बिजली नहीं है, स्कूल में जो है पानी भर जाता हो और स्कूल के चारों ओर जो है जो चार दीवारी होती है वो भी बाउंड्री भी नहीं है स्कूल में, तो ऐसे स्कूलों को जो है ठीक करने की बात की गई थी कि कम से कम एक बाउंड्री हो ताकि आवारा पशु वहाँ पे घुस, आई मीन जो है अंदर ना आ सके, और साथ में जो है प्लांटेशन वगैरह किया जाए। तो दैट्स इज ऑप्शन बी, यानी कि रूरल गवर्नमेंट स्कूल को जो है ठीक करने के लिए जो है इसे टारगेट किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। भारत में बेसिक शिक्षा कार्यक्रम बीईपी यानी कि बेसिक एजुकेशन प्रोग्राम कब से शुरू किया गया था? तो देखिए इसका जो शुरुआत है, इसकी शुरुआत 1992 में यानी कि उन्नीस सौ बिरानवे में इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, अभी आगे और इसके बारे में पढ़ेंगे, इसलिए मैं डिटेल्स में अभी नहीं बता रहा हूं। यहां से देखो इसके बारे में एक और क्वेश्चन है, बेसिक शिक्षा कार्यक्रम को लागू करने वाला पहला स्टेट क्या था, कौन सा था, ये आपको पूछा गया। तो देखिए ये भी मध्य प्रदेश ही है, मैंने इससे पहले भी आपको बताया था, मध्य प्रदेश इसका भी सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन डी के साथ आपको आगे बढ़ना है। इसके बारे में और बात करेंगे थोड़े से डिटेल्स में। बेसिक शिक्षा कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या था, मेन ऑब्जेक्टिव इसका क्या था, तो देखिए यहाँ से आप इसे देख पाओगे। इसका जो मेन मोटिव था कि कम साक्षरता दर वाले जो जिले हैं उसे चुन लेना था और वहां पे जो है प्राइमरी एजुकेशन जो खराब स्थिति में है उसे क्या करना है, ऊपर लेकर जाना है, यानी कि प्राइमरी स्तर पर जो बच्चे हैं जो खराब प्रदर्शन कर रहे हैं उन्हें ठीक करना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान रमसा कब शुरू किया गया? मैंने आपको बताया था रमसा जब भी आपको दिखे तो याद रखना है सेकेंडरी यानी कि बड़े क्लास के बच्चों को जो है यहाँ पे उनके बारे में जो है चर्चा की गई है। एलिमेंट्री भी आप इसे बोल सकते हो टाइप ऑफ, बट इसे जो है प्राइमरी से मत एसोसिएट कर लेना। बात की जा रही है सेकेंडरी की रमसा के बारे में, तो भारत में इसकी शुरुआत सबसे पहले राजस्थान में की गई थी। आगे भी उसके बारे में हम लोग क्वेश्चन भी देखेंगे। इसका सही जवाब हो जाएगा 2009 में इसकी शुरुआत की गई थी। आगे देख लेते हैं, यहां से देखो रमसा में किस रूप से जो है किस आयु वर्ग के यानी कि किस एज ग्रुप के बच्चों को जो है टारगेट किया गया था, किस ग्रुप के जो है बच्चों को यहाँ पे पढ़ाने लिखाने की बात की गई थी। तो याद रखिएगा ये जो बच्चे थे वो 14 से 18 के बच्चे थे, इनको एजुकेट करने की बात की गई थी। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। मैंने कहा ना ये सेकेंडरी वाले बच्चे जो सेकेंडरी में पढ़ाई कर रहे हैं उनके बारे में ये रमसा कार्यक्रम था। देखिए रमसा कार्यक्रम जो है किस शैक्षिक स्तर पर ध्यान केंद्रित करता था, यानी कि ये जो है फोकस है किस लेवल पे फोकस जो है कर रहा था। तो मैंने अभी आपको बताया ये सेकेंडरी एजुकेशन पे काम कर रहा था। ऑप्शन बी आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ लेते हैं। अब बात करते हैं कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की। इसकी योजना की शुरुआत सबसे पहले कब की गई थी? तो देखिए इसकी शुरुआत जो है 2004 में की गई थी। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए छोड़े जा रहा हूं, नीचे कमेंट करके बताना कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की शुरुआत किस स्टेट में सबसे यानी कि किस राज्य में सबसे पहले की गई थी। अब देखिए कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना के तहत शैक्षिक स्तर क्या था। देखिए सबसे पहले इसे प्राइमरी पे ही खोला गया था, ओपन किया गया था, बट अब देखना यहाँ पे जो है प्लस टू तक जो है आपको पढ़ाई होते हुए दिखेगी। ये बड़ी बात है। अब तो एडमिशन भी शायद सिक्स के बाद ही लेते हैं ये, यानी कि प्राइमरी से जो है अब ये ऊपर आ चुका है, यानी कि प्राइमरी स्कूल बहुत सारे गाँवों में खुल चुके हैं। यहाँ पे रेसिडेंशियल स्कूल है जहाँ पे क्लास सिक्स से लेकर जो है अब प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ तक की पढ़ाई आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। लेकिन इसका जो उद्देश्य था, स्तर था, वो क्या था, प्राथमिक स्तर पे था, याद रखना है आपको। आगे देख लेते हैं कस्तूरबा गांधी योजना का लक्ष्य समूह क्या था, इसका क्या ऑब्जेक्टिव था। तो देखिए इसका जो ऑब्जेक्टिव था कि जो समाज के वंचित लड़कियाँ हैं, जो जो है डिसएडवांटेज सेक्शन से जो लड़कियाँ आती है, उनको आगे बढ़ाना था। लड़कों के बारे में इसमें बात नहीं की गई थी। सीधा सीधा सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, जो दबे कुचले वर्ग से आती है ओबीसी, एससी, एसटी से, उन बच्चियों को यहाँ पे आगे बढ़ाने की बात की गई थी। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देखिए, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के बारे में मैंने आप लोगों को पहले बताया था। तो देखिए, यहाँ पे एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में जो है चर्चा की गई थी, पहले प्राइमरी था, फिर अब जो है इसे शिफ्ट करके एलिमेंट्री पे पहुँचा दिया गया है एंड एलिमेंट्री लेवल पे जो है बच्चों को, लड़कियों को जो है आगे बढ़ाने की बात की जा रही है। मैंने बताया आपको छः से लेकर प्लस टू यानी कि आईएससी या आईए या फिर आईकॉम तक बच्चों को यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से देख पाओगे भारत में महिला समाख्या कार्यक्रम कब शुरू की गई? तो देखिए, समाख्या प्रोग्राम में लड़कियों के अलावा लड़कों को भी शामिल किया गया था। इसके बारे में अलग से क्वेश्चन है, आगे हम लोग देखेंगे। इसकी शुरुआत देखिए 2000 ईस्वी में की गई थी। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे कुछ क्वेश्चन को देखेंगे ताकि आप चीजों को समझ पाओ। महिला समाख्या कार्यक्रम का उद्देश्य या जो ग्रुप है, इस ग्रुप में कौन-कौन शामिल था, ये आपसे पूछा गया है। तो मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे पुरुष भी शामिल थे, महिलाएँ भी शामिल थी, और ये क्वेश्चन जो है एन आई ओ एस से पूछा गया है। इसका सही जवाब देखिए क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे जो ग्रामीण क्षेत्र के रूरल एरिया के मेन और वुमेन है, इनको शामिल किया गया था। ऑप्शन बी के साथ आपको आगे बढ़ना था। चलिए हम लोग आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। भारत में लोक जुबिक्स कार्यक्रम जो है, लोक जुबिक्स कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? एन आई ओ एस से ये क्वेश्चन पूछा गया है और इसका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बिरानवे। ऑप्शन बी के साथ आपको आगे बढ़ना है। आगे देख लेते हैं, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, लक्ष्य क्या था इस लोक जुबिश का? तो देखिए, इसकी शुरुआत राजस्थान में की गई थी। इसकी शुरुआत जो है राजस्थान में की गई थी। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? राजस्थान से इसकी शुरुआत की गई थी। और कुछ चीजों को देख लेते हैं हम लोग। यहाँ से देखिए, ग्रामीण क्षेत्र के लड़के और लड़कियों को जो है टारगेट किया गया था ताकि उनको जो है आगे बढ़ाया जा सके। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देखिए, इसका जो मुख्य उद्देश्य था, improve the quality at primary education in गाँवों के एरिया में जो है प्राइमरी एजुकेशन को ठीक करना ही इसका मुख्य कार्य जो है उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। भारत में बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ ये जो योजना की शुरुआत की गई थी, इसकी शुरुआत जो है 2015 में एक्चुअली कर दी गई थी। आई होप कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। 2015 के बाद से जो है ये अभी बहुत स्तर पे आगे बढ़ चुका है। इसके बारे में हम लोग और भी जो है अगले अगले क्वेश्चन के में जो इसे देखेंगे। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य देखिए, इसका जो फंडामेंटल जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, इसका ऑब्जेक्टिव है कि इंश्योर करना कि बच्चियों को जो है सर्वाइवल मिल सके, प्रोटेक्शन मिल सके और एजुकेशन मिल सके। देखिए, सर्वाइवल का मतलब है कि बच्चियाँ बच सके, बच्चियों को गर्भ में जो है मार दिया जाता है, तो इस चीज़ से बचाने के लिए जो है यहाँ पे सर्वाइवल का यूज किया गया है। प्रोटेक्शन यानी कि जो बच्चियाँ हैं उनको जो है प्रोटेक्शन दिया जाए, बच्चियों के साथ जो भेदभाव हो रहा है उससे बचाया जाए और इन्हें एजुकेट किया जाए, पढ़ाया जाए। इसका मुख्य उद्देश्य यही था। आगे बढ़ते हैं।
सुकन्या समृद्धि योजना एस एस वाई के लिए खाता खोलने के लिए आवश्यक बालिका का उम्र सीमा जो है वो कितनी होनी चाहिए? पाँच साल है। और यहाँ पे देखिए इस योजना के तहत जो है जब लड़की टेंथ पास कर जाएगी, फिर ट्वेल्थ पास कर जाएगी, फिर ग्रेजुएट कर जाएगी, फिर शादी होगी, उसकी मैरिज होगी, तो अलग-अलग जो टाइम पे है सरकार के द्वारा इनको जो है पे किया जाएगा, लड़कियों को पे किया जाएगा। सीबीएसई उड़ान योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग की गरीब छात्र हैं उनको जो है आगे बढ़ाना है, सीबीएसई उड़ान योजना का यही मुख्य उद्देश्य है। अब मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा, EMRS Eklavya model residential school का जो मुख्य उद्देश्य है ये क्या है? ये किन बच्चों के, किन वर्ग के लड़के या लड़कियों को जो है आगे बढ़ाने की बात की करते हैं? यहाँ पे नीचे कमेंट करके जो है इसके बारे में आप लोग इसका आंसर कीजिएगा। वीडियो यहाँ तक देख लिया तो एक बार जय हिंद जरूर लिखिएगा और एजुकेशन के ऊपर में current affairs की वीडियो भी आप लोगों के लिए मैं जरूर लाऊंगा। नीचे कमेंट करके अगर आपको उसके लिए चाहिए तो current affairs लिख देना या फिर आप सीए भी लिख दोगे तो मैं आपके मैसेज को समझ जाऊंगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.